तर्शक गण एवं शोताओं, मैं रौशनी, आपके सम्मुख प्रस्थुत कर रही हूँ टॉक्टर A. शांकर द्वारा पूर्वानुमानित दोहजार चौबीस में तुला राशिका संभाविक चलन जो ग्रहों की स्थितियों पर आधारित है तुला दोहजार चौबीस राशिफल भविश्यवानियां हो वादा करती है कि वर्ष के दौरान जीवन के कई पहलों को लाब होगा वित्थ करियर और शैक्षनिक गतिविधियों में काफी प्रगति होगी प्रेम संबंधों और पारिवारिक सुख के लिए वर्ष शुब है परिवार के सदस्यों को निवास परिवर्तन के लिए तैयार रहना चाहिए जिसका प्रभाव परिवार के सभी सदस्यों पर पड़ेगा तुला राशी के लिए 2004 एक शानदार साल होने वाला है राशी फल 2024 के अनुसार इस वर्ष आपके जीवन में बड़े बदलाव आने वाले हैं पारिवारिक रिष्टे नाजुक हो सकते हैं और वातावरण में कलह बनी रहेगी वैवाहिक कलह भी संभव है 2024 बुद्ध प्रतिगामी अवधी के दौरान संपत्ती के मामले विवाद का एक और मुद्दा होंगे तुला राशी वालों को बच्चे की योजना बनाने से पहले इन समस्याओं से लड़ने के लिए तैयार रहना चाहिए साल की दूसरी तिमाही में आपके लिए अपनी भावनाओं पर काबू पाना आसान नहीं होगा आपको अपने खान पान को लेकर थोड़ा सतर्क रहने की जरूरत है इस वर्ष आपकी रोग प्रतिरोधक शमता काफी कमजोर रह सकती है यदि आप सैयमित जीवन शैली अपनाएंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा जून तक आपको अपने करियर में कुछ समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है हालां कि आर्थिक दृष्ट से दो हजार तुश्टोबीस आपके लिए अच्छा रहने वाला है लेकिन इसके साथ ही आपकी राह में कुछ रुकावटें भी आ सकती है राशिफल दो हजार चौबीस के अनुसार आपके निजी जीवन में कुछ परिशानियां आ सकती है काम के भारी बोज के कारण दो हजार चौबीस में आपको काफी तनाव रहने वाला है आप कानूनी मामलों में भी फंस सकते हैं साल 2024 में सितारे आपसे अपने विचार स्पष्ट रखने को कह रहे हैं अब हम बात करेंगे तुला राशी जातकों के संभाविक प्रेम मैजीवन की जहां तक प्रेम संबंधों की बात है तो तुला राशी वालों के लिए साल 2024 आशा जनक रहेगा आप नई प्रेम साजेदारी बनाने में सफल होंगे सामंजस्य बना रहने से पार्टनर के साथ सुखध यात्रा होने की संभावना है वहीं दूसरी और कुछ मामलों में असंतोश और चिंता रहेगी सभी समस्याओं का समाधान सीधे द्रिष्टिकोंड से करना आवश्यक है नए रिष्टों को पक्का करने से पहले धैर्य की आवश्यकता होगी मजबूत रिष्टों का परिणाम विवाह तक हो सकता है आप जो भी करें अपने पार्टनर को विश्वास मिले क्या हो सकती है तुला राशी के जातकों की करियर की संभावनाए मासिक राशी फल की भविश्यवानी के अनुसार वर्ष दो हजार तो चौबीस करियर पेशेवरों के लिए बड़ी चीजों का वादा करता है पहली तिमाही के बाद आप अपनी योजनाओं को सफलता पूर्वक्रियानवित करने में सफल रहेंगे यदि आप सफल होना चाहते हैं तो आपको पूरी तरह से अपने सहकर्मियों पर निर्भर नहीं रहना चाहिए पदोननती और मौदरिक पुरसकार के साथ जातक के करियर में उतकरिष्ट वृद्ध होगी अपने काम में सफल होने के लिए अपने संचार कौशल का व्यापक रूप से उपयोग करना महत्वपूर्ण है सफलता के लिए बहुत अधिक मेहनत के आवश्यक्ता होती है बहुत सारी व्यावसाईक यात्राएं होंगी 2024 में वित्तय व्यवस्थाओं का पूर्वानुमान कैसा होगा तूलाराशी के जातकों का तूलाराशी वालों के लिए 2024 राशिफल भविश्यवानी करता है कि वर्ष 2024 पैसे वाले व्यक्तियों के लिए अत्यधिक फायदे मन रहेगा साल की दूसरी चमाही में वित्तक शेत्र से अच्छा मुनाफा होगा साल की पहली चमाही में आपको अधिक सतर्क रहना चाहिए इस दौरान कोई भी निवेश या विस्तार नहीं करना चाहिए जब समय कठिन हो तो खर्चों में कटोती करना जरूरी है किसी विरासत से धन मिलने की संभावना है आपको अपनी आर्थिक गती विधियों में परिवार के सदस्यों से बहुत अच्छा सहयोग मिलेगा वर्तमान व्यावसाइक परियोजनाए लाब दायक सिद्ध होंगी विदेशी उद्यम अच्छा रिटर्न देंगे पारिवारिक रिष्टों का प्रभाव हम सबकी लाइफ में अत्यधिक महत्वपूर्ण होता है चलिए देखें डॉक्टर एशंकर तुला राशी के जातकों के लिए दोहजाचोबीस में क्या संभावने प्रस्तुत कर रहे हैं वर्ष के दौरान पारिवारिक रिष्टे मधुर रहेंगे साल की तीसरी तिमाही में उत्सव और शादियां होंगी वरिष्ट सदस्यों का स्वास्थे अस्थिर रहेगा जिस पर अधिक ध्यान देने की आवश्यक्ता है करियर संबंधी दाइत हो आपको घर की गतिविधियों में पूरी तरह से भाग लेने से रोक सकते हैं परिवार के सदस्यों के बीच कभी कभी मत भेद होंगे भाई बहन अपने कारियों में प्रगति करेंगे उनके विदेश यात्राओं के भी संकेत हैं सभी विवादों को कूटनितिक तरीके से सुलजाया जाना चाहिए 2024 में एक स्वस्थ वर्ष की उम्मीद कर सकते हैं बार बार होने वाली बीमारियाओं दबी रहेंगी और इससे बड़ी राहत मिलेगी अच्छे स्वास्थे के साथ आप बाहरी गतिविधियों और खेलों में शामिल हो सकते हैं एक अच्छा व्यायाम और आहार व्यवस्था आपके शारीरिक स्वास्थे को बढ़ावा देगी साल की शुरुआत में चिंता संबंधी कुछ मुद्दे सामने आ सकते हैं नियमित चिकित्सा सहायता के माध्यम से छोटी मोटी स्वास्थे समस्याओं का समाधान किया जा सकता है अच्छे शारीरिक और मानसिक स्वास्थे के साथ आप जीवन में बड़ी उपलब्धियां हासिल करने के लिए आगे बढ़ेंगे साल के अंत में स्वास्थे संबंधी कुछ कमियां रह सकती हैं दर्शगण एवं श्रोताओं हमारे रेगुलर अपडेट्स के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले धन्यवाद फर्श दो हजार चौब्बीज के थुल्ला राशिफल का मासिक पूर्वानुमान देखते हैं जन्वरी बिना किसी गंभीर समस्या के स्वास्थय उत्तम रहेगा वित्त में बाधाओं का सामना करने की उम्मीद है फर्वरी करियर पेशेवर पदोननती और मौद्रिक पुरसकार की उम्मीद कर सकते हैं स्वास्थय कष्टमय रहेगा मार्च पारिवारिक वातावरन कलह पूर्ण रहेगा कामकाजी पेशेवरों के लिए करियर में व्रिद्धि सुनिश्चित है अप्रेल नौकरी पेशा लोग अपने करियर में अच्छी प्रगती की उम्मीद कर सकते हैं वित्तिय संभावनाय उत्साह वर्धक नहीं है मई वित्तिय मामले बहुत उत्साह वर्धक नहीं है पेशेवर लोग सम्रिद्ध अवधी की आशा कर सकते हैं जून जीवन के लगभग सभी पहलूओं को किसी न किसी समस्या का सामना करना पड़ेगा वित्त कठिन होगा जुलाई स्वास्थ्य संभावनाएं उत्साह वर्धक हैं नौकरी पेशा लोग अपने करियर में आगे बढ़ेंगे अगस्त प्रचुर्धन आगमन वित्त में अच्छी प्रगति लाएगा स्वास्थ्य के मोर्चे पर कोई परेशानी होने की संभावना नहीं है स्वास्थ्य संभावनाएं उत्तम हैं और कोई गंभीर समस्या नहीं है पैसों के लिए आपको ग्रहों का सहयोग मिल सकता है अक्टूबर ये महीना बहुत भूलने योग्य है क्योंकि जीवन के लगभग सभी पहलूओं को कठिन परिस्थितियों का सामना करना पड़ेगा नवंबर पुराने विकार दबे रहने से स्वास्थ्य की संभावनाएं बहुत अच्छी रहेंगी करियर विकास में समस्याओं की अपेक्षा करें दिसंबर पारिवारिक रिष्टे बिना किसी विवाद के बहुत मधुर रहेंगे स्वास्थ्य प्रफुलित रहेगा अब हम अंत में एक नजर डालते हैं तुला राश्य के दोहजार चौबीस के संभावित चलन के कुछ महत्वपूर्ण बिन्दूओं पर वर्ष दोहजार चौबीस सुखत और कठिन दोनों चीजें लेकर आएगा स्वास्थिकी द्रिष्टी से तुला राश्य वालों के लिए सामानने समय है लीवर, किड्नी और गैस्ट्रिक समस्याओं से पीडित और कमजोर पाचन तंतर वाले लोगों को सतर्क रहने की आवश्यक्ता होगी मानसिक रोगों से पीडित लोगों की तरह उच्च रक्त चाप के रोगियों को भी सावधान रहने की जरूरत है रोजाना, व्यायाम और योग करें क्रोध और अहंकार से बचें क्योंकि ये आपके स्वास्थे पर प्रतिकूल प्रभाव डालेंगे आर्थिक द्रिष्टी से सितारे अनकूल हैं लेकिन केतू के प्रभाव से व्यर्थ व्याय होगा परिवार में गलत फहमी के संकेत हैं लेकिन इसके बावजूद आपके काम पूरे होंगे आत्म विश्वास का स्थर बढ़ेगा भाई बहनों के साथ संबंध मजबूत होंगे भूमी, मकान या वाहन का लाब होने का योग है व्यापार में सफलता के संकेत हैं और सभी प्रकार के व्यवसायों में प्रगती देखने को मिलेगी शनी छोटे इस्तर के कल्यानकारी कारियों में रुकावटें बढ़ाएगा कृपया धैर्य रखें विद्यार्थियों को अपनी पढ़ाई पर ध्यान केंद्रित करने में कठिनाई होगी आलस्य और मानसिक भठकाव परेशानी का कारण बनेंगे नौकरी की तलाश कर रहे लोगों को अपनी राह आसान नहीं लगेगी मित्र आपका विरोध करेंगे इसलिए धैरे रखें माता पिता अपने बच्चों को लेकर चिंतित रहेंगे गर्भवती महिलाएं अपने स्वास्थे को लेकर सतर्क रहें तीर्थ यात्रा या शारिरिक यात्रा का योग बन रहा है वाहन चलाते समय सचेत रहें क्योंकि चोट आदी के संकेत है सामाजिक प्रतिष्ठा प्रभावित होगी सार्वजनिक आलोचना से बचने का प्रयास करें दर्शगण एवं श्रोताओं हमारे रेगुलर अपडेट्स के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले धन्यवाद